Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी puff sleeves का बहुत ही ब्यूटीफुल स्लीव्स का डिज़ाइन जो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा बनने के बाद। ये डिज़ाइन आप अपने प्लाजो पैंट पे, स्लीव्स पे, किसी पे भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बताना बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस, यहाँ पे मैंने एक फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई सात इंच है और लंबाई भी सात इंच है एंड ये हमारा दो फैब्रिक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो फैब्रिक है हमारे। एंड उसके बाद हमने यहाँ पे एक स्लीव्स का फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई हमने साढ़े सात इंच के करीब ली है एंड जो लंबाई है वो हमने यहाँ पे इक्कीस इंच के करीब ली है। तो हमने यहाँ पे puff sleeves बनाएंगे जो एल्बो तक होगी हमारी। तो यहाँ पे आप सबसे पहले एक साइड में आपको इस फैब्रिक में एक पीस को जोड़ लेना है जो हमने सात इंच का लिया था वो। तो गाइज यहाँ पे मैंने एक पीस को जोड़ लिया है, दूसरा पीस को आपको दूसरी तरफ इस फैब्रिक के जोड़ लेना है। सो गाइज यहाँ पे मैंने दोनों फैब्रिक को जोड़ लिया है एंड एक के ऊपर एक रख दिया है, इस तरीके से फोल्ड कर लिया है इस फैब्रिक को। उसके बाद जो इसकी चौड़ाई हुई है आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी चौड़ाई हुई है यहाँ पे अट्ठाईस इंच के करीब। तो ये जो हमारा पिंक वाला फैब्रिक है, बेबी पिंक वाला, इसमें हम चुन भरेंगे। तो आप इसे कम या ज़्यादा ले सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग से ले लें इसे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने तीन इंच पे मार्क किया है। तीन इंच पे मार्क करने के बाद मैं इसे कुछ इस तरीके से शेप में ले जाऊंगी। तो हमारी जैसे अपनी स्लीव्स की शेप होती है, आपको इस तरीके से शेप ले जाना है एंड उसके बाद इसे आपको cutting कर लेना है। बहुत ही सिंपल cutting है इसकी एंड हमारी puff sleeves बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। ये वाली तो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे cutting कर लिया है, इस तरीके से इसकी cutting हो जाएगी। उसके बाद हमने यहाँ पे एक ऊपर कट लगाना है एंड एक नीचे कट लगाना है। उसके बाद हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े छः इंच के करीब हो गया है हमारा ये फैब्रिक जो हमारी मोरी बनेगा। उसके बाद आपको कुछ इस तरीके से प्लेट्स को डालना है। तो नीचे से जो सभी प्लेट्स होंगी वो एक के ऊपर एक होंगी एंड ऊपर से हल्की हल्की तिरछी होती चली जाएंगी। एंड ये प्लेट्स हमें वहीं तक डालनी है जहाँ तक हमारा फैब्रिक ख़त्म हो रहा है, ये पिंक वाला। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसमें प्लेट्स डाल दिया है एक साइड पे एंड उसके बाद दूसरी तरफ भी आपको इसी तरीके से प्लेट्स को डाल लेना है। तो दोनों तरफ प्लेट्स डालने के बाद आपको इसके ऊपर नीचे की साइड इस पर stitching कर लेना है अच्छे से सेट करते हुए। तो नीचे की साइड की सिलाई होने के बाद आपको ऊपर की साइड जो हमारा पफ है उसमें भी आपको stitching कर लेनी है। अच्छे से आपको प्लेट्स को सेट करना है एंड उनके ऊपर stitching कर लेनी है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने stitching कर ली है। एक्स्ट्रा फैब्रिक आपका जितना भी निकल रहा है क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए आपको इसको cutting कर लेना है।
cutting होने के बाद इसका जो लुक है वो कुछ इस तरीके से आएगा। नीचे की साइड जो हमारी बहुत सारी प्लेट्स डली थी एक के ऊपर एक, उनमें से आपको फैब्रिक को कट कर लेना है, क्योंकि जब हम इसमें बॉर्डर अटैच करेंगे तो stitching होने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी अगर आप ये वाला फैब्रिक कट कर लेंगे। ध्यान रहे लेकिन आपकी जहाँ पे सिलाई हुई है वहाँ तक आपका कट ना लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पफ है वो रेडी हो चुका है। उसके बाद हम नीचे का बॉर्डर तैयार करेंगे, जिसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे पाँच इंच और लंबाई अट्ठारह इंच के करीब ली है। और एक एक इंच की फोल्ड करके मैंने इस पर आयरन कर लिया था। आप चाहे तो एक एक इंच पे मार्क कर सकते हैं एंड इनके ऊपर आपको पिनटेक्स डालनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पिनटेक्स है एक डल चुका है। इस तरीके का इसका लुक आएगा। उसके बाद आपको दूसरा भी एक इंच पे ही इस तरीके से फोल्ड करना है एंड पिनटेक्स को डाल देना है। तो मैंने यहाँ पे पूरे बॉर्डर पे पिनटेक्स को डाल दिया है। देख सकते हैं हमारा जो टोटल पिनटेक्स है वो चार पिनटेक्स इसमें डली हैं। उसके बाद आपको इस तरीके से पिनटेक्स डालना है एक एक इंच पे की गैप से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक एक इंच के गैप से इस तरीके से पिनटेक्स को डाल दूंगी एंड हमारा जो बॉक्स है वो तैयार हो जाएंगे पिनटेक्स के बनकर। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी पिनटेक्स डलने के बाद इसका जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आया है। उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से एक पट्टी लेनी है, जिस पट्टी का आपने फ्रिल बनाया था अपने पफ में, पफ बनाया था उसका ही कलर का आपको एक फैब्रिक लेना है, जिसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे तीन इंच ली है। पीछे की साइड मैंने यहाँ पे फ्यूज पेपर चिपकाया इस पट्टी पे। उसके बाद आपको इसके ऊपर रखना है इसे एंड इसे स्टिच कर लेना है। सो गाइस यहाँ पे हमने पट्टी को ज्वाइन कर लिया है। उसके बाद आपको इस पट्टी के ऊपर एक एक इंच पे इस तरीके से एक मार्क करना है एंड एक लाइन को ड्रॉ कर लेना है। लाइन ड्रॉ करने के बाद हमने यहाँ पे स्क्वायर शेप में फैब्रिक लिया है, जिसकी चौड़ाई चार इंच है एंड लंबाई भी चार इंच है एंड कलर जो है वो दोनों के अलग अलग है। दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे एंड चारों तरफ से इसे स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसे स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद आपको इसे इस तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड करना है एंड इसे बीच में से कट कर देना है। उसके बाद आपको इसे राइट साइड पे टर्न कर लेना है। यहाँ पे राइट साइड पे टर्न करने के बाद इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड करके इस पे आयरन कर लिया था। सो गाइस इसी तरीके से काफ़ी सारे आपको बना लेने हैं ट्रायंगल। तो यहाँ पे इस तरीके से इसका लुक आएगा। नीचे की साइड से आपको इसे स्टिच कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से आपको स्टिच करना है एंड इस तरीके से आपके ट्रायंगल बन के तैयार हो जाएंगे। तो काफ़ी सारे ट्रायंगल मैंने यहाँ पे बना लिए हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे अपना बॉर्डर लिया है, जो हमने लाइन को ड्रॉ किया था एक इंच पे, उसके ऊपर आपको उल्टे रखने हैं अपने ट्रायंगल को बराबर बराबर एंड इसे स्टिच करते चले जाना है। सभी ट्रायंगल लगने के बाद आपका नीचे का वाला जो फैब्रिक है उसे आपको फोल्ड करना है इस तरीके से एंड इसके ऊपर भी एक स्टिच को लगा देना है।
तो यहाँ पे हमारी जो stitching है वो कंप्लीट हो गई है। उसके बाद आपको इसे राइट साइड पे टर्न करना है। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारे जो ट्रायंगल है वो बहुत अच्छे से एंड फिनिशिंग के साथ बाहर की साइड शो हो जाएंगे। उसके बाद इसके किनारे टॉप स्टिच दे देना है इसके ऊपर आपको। तो यहाँ पे हमारा जो बॉर्डर है वो कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आपको अपनी puff sleeves लेनी है एंड इसका नीचे वाला जो पार्ट है उसके ऊपर आपको इस बॉर्डर को रखना है उल्टा एंड इसे स्टिच कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बॉर्डर को अटैच कर लिया है। इसको और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाने के लिए मैं इसके ऊपर शीशे का यूज़ करूँगी। तो मैं इन सभी बॉक्स के ऊपर इस तरीके से ये शीशे को चिपका दूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सभी शीशों को चिपका दिया है एंड कितना ब्यूटीफुल इसका लुक आ रहा है। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ like share comment ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, next video, अल्लाह हाफिज़।